तो जब भी हमारे अंदर से ये आता है कि हम पुरानी सिचुएशन के बारे में सोच सोच करके दुखी हो रहे हैं तो उससे सीखो, go into the root cause of it ताकि वो जो गलती आपने करी, वो दुबारा मत करो, that is important पहली बार, अब देखो कितनी मज़़ार चीज निकल के आ रहे हैं, बात करते करते पहली बार अगर आपने लाइफ में कोई भी गलती करी है, तो वो गलती नहीं है समझ गया है अंजाने में करी है तुम गलती नहीं है लेकिन उसी गलती को आप बार बार कर रहे हो ये गलती है मुझे एक चीज की knowledge ही नहीं है और मैंने सही सोच करके किया लेकिन मेरे साथ में गलत हो गया ये गलती नहीं है कुछ भी नया करेंगे तो उसमें सही और गलत होने की तो possibility रहेगी न success failure की तो रहेगी न तो आप fail होगा इसमें कोई गलती नहीं है लेकिन उस failure से कुछ सीख नहीं रहे हो और दुखी हो रहे हो ये गलती है ये blender है अपनी गलतीयों के बारे में सोच सोच करके आप दुखी हो रहे हो रो रहे हो परिशान हो रहे हो ये गलती है कोई भी गलती आपकी life की इतनी बड़ी नहीं है कि वो आपके ओपर हावी हो सके हमेशा अपने अंदर इस बात को याद रखना है में लाइफ की जितनी भी बड़ी से बड़ी गलतीयां है मैं उससे बड़ा हो अपने आपको ये बोलो आप कितनी भी बड़ी गलती कर लो ये universe इतना बड़ा है कि आपकी गलती को absorb कर जाए अगर आप universe के एंगल से देखोगे तो आपकी गलती बहुत चोटी लगेगी जिसका आप बड़ी समझ रहे हो कोई भी गलती बहुत बड़ी नहीं है कोई भी गलती इतनी बड़ी नहीं है जिसको माफ ना किया जा सके चाए फिर वो आप ने करी चाए किसी और ने करी तो गलतीयों से सीखो सीख करके क्या होगा आप धीर धीरे मैच्वार होते चले जाओगे अंदर से स्ट्रॉंग होते चले जाओगे ये दोनों चीज़े तभी होगी जब आप सीखोगे पर एकजामपल आपने एक गलत रिलेशन्शिप में एंटर करके ये सीखा कि मुझे पेशन्स रखना है लाइफ में तो क्या ये छोटी क्वालिटी है दियू थिंग पेशन्स इस स्मॉल मतला पेशन्स इस सो बी यार पेशन्स से आप कुछ भी कर सकते हो लाइफ में सही डिसीजन्स ले सकते हो सही चॉइस ले सकते हो अगर आप में patience है तो अराम से सोच समझ करके decision लेना है ठीक है नो My question is that how should one maintain mental stability and balance of mind in situations of life and death बहुत भारी सवाल है ऐसे तो बट ये सवाल क्योंकि हरे को face तो कभी ना कभी करना ही है जो लोग आपके आस पास में इनको बहुत प्यार करते हैं मरना ही करते हैं मैं नहीं कितने अराम से पोज़ जाता है में लें matter नहीं करती है ऐसा क्या हो कि आपके लिए भी matter ना करें समझ गए ना वो इंसान जिससे आप दुनिया में सबस्यादा प्यार करते हो कोई भी हो सकता है वो मर सकता है ना आज हम खुद भी मर सकते है तो अब कैसे अपने आपको इतना strong बनाये जाए कि इन सब चीजों का भी हमारे उपर असर ना हो उपर उपर से तो होगा ऐसा नहीं हो सकता हो उपर से नहीं होगा अंदर से नहीं हो उपर और अंदर का मतला हमको समझ आ रहा है इसको भी ध्यान से समझना पड़ेगा वाट इस आउटर वाट इस इनर आप एक मूवी देख रहे हो मूवी देख रहे हो रो रहे हो तो ऐसा लग रहा है आपके उपर भी असर हो रहा है और अंदर भी हो रहा है लेकिन क्या एक्चुल में हो रहा है नहीं हो रहा क्यों कि आपको पता है कि वो मूवी है तो आपकी achievements का भी आपके उपर असर ना हो आपके failures का भी आपके उपर असर ना हो दुनिया जो आपके बारे में कहती है उसका भी आपके उपर असर ना हो health से related आपके अंदर कोई problem हो जाए पॉर्डी में उसका भी आपके उपर असर ना हो, यह सब चीज ऐसी हैं, जो होनी होनी हैं आप लोग साथ में, अभी हो सकता है, यह समझ नहीं आ रहे होंगे, पर जैसे से एज बढ़ेगी, दिर दिर समझ आईगी, यह सारी बात है, उसके अलावा, आपके आस पास में, अग कोई बहुत ज़्यादा बिमार हो गया, जिससे आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, तब भी आपके उपर असर ना हो, और भगवान ना करे, अगर वो इस दुनिया से चले गए, उसका भी आपके उपर असर ना हो, क्या यह हो सकता है, पहले तो सवाल यह है, क्या लगत क्यों कह रहे हो कि नहीं हो सकता है देखो धीरे धीरे अगर आपको यह समझ आया है अगर यह नहीं समझ आया तो नहीं हो सकता मान लो कि जो मैं आपको बात बोलने वाला हूं एक बार को मान लो कि क्या पता वो सच हो मैं सच बोल रहा हूं अपनी तरफ से लेकिन आपको हो सकत समझ ना आए, मुझे समझ आ गई है, इसलिए मेले वो सच है, वो क्या है, अब इससे आपको जवाब मिल जाएगा कि लाइफ में बैलेंस कैसे बनाते हैं, बैलेंस का मतलब लोग यह समझते हैं कि हमेशा हम खुश रहें, हमेशा पॉजिटिव रहें, नहीं जी, रो रहे हो तो खुल के रोना है, ठीक है, दुखी हो रहे हो तो पूरी तरह से होना है, हस रहे हो तो खुल के हसना है, जी रहे हो तो खुल के जीना है, गेम है, जिसमें मैं एक प्लेयर हूँ, मैं गेम खेल रहा हूँ, लेकिन जो मैं गेम खेल रहा हूँ, उसमें जो भी कुछ हो रहा है उसका actual में मेरे उपर असर नहीं हो रहा है यह बात अभी हमको समझ नहीं आती है अगर यह बात हमको समझ आ जाए जो मैं role की बात करता हूँ मैंने अपने how to control your mind वाले में भी example दिया था एक role का example दिया था कि आप एक role में लग रहा होगा कि आपके उपर असर हो रहा है शायद आंसू भी आ रहे होंगे शायद आपास भी रहे होगे सब कुछ कर रहे होगे फेल हो रहे होगे लेकिन अंदर से you'll always be untouched अगर यह नहीं पकरने आया तो कोई solution नहीं है honestly अगर आप मुझसे पूछ होगे तो क्या होगा आप एक video game खेल रहे हो लेकिन आपको यह नहीं पता कि यह game है life एक game के जैसी है लेकिन आप इस game में serious हुए पड़े हो तो क्या होगा आप सही decisions ले ही नहीं सकते आपके जो भी decisions होगे वो ज़्यातर गलत ही होगे क्यों गलत होगे जब कि आपके सला सही होगी आप अपने दोस्तों को सला दोगे वो सला सही होगी लेकिन खुद को सला दोगे वो गलत होगी क्यों मैं बीच में आ गया ना बस इसको ध्यान से समाज़ लो यह बात पकड़ में आ रही है जब हम सला देते हैं किसी और को तो बड़ी सही सला देते हैं जब हम खुद उस situation में होते हैं तो हम बेवकुफों की तरह एक्ट कर रहे होते हैं ऐसा क्यूं होता है क्यूं होता है क्यूंकि हमने अपने आपको उस situation से identify कर लिया है इसे गेम खेलते खेलते suppose आप भूली रहे तो क्या होगा एकदम से वो बंदा मरा या उसको चोट लगी या उसका पै टूटा हड़ी टूटी तो आप रोने लग जाओगे चिकने चिलाने लग जाओगे मतलब हो क्या रहा है हम बहुत जादा इंवाल हो गए है उस गेम में डिटाच होकर कि उस गेम को नहीं देख पारे है इसको ये कहना भी गलत नहीं होगा हम भूली रहे हैं कि ये खेल है ठीक है ना खेल में हम बहुत जादा सीधिस हो गए है लाइफ को एक खेल की तरह देखो मेरे लाइफ कैसी है मतलब अगर आप मुझसे पुछोगे what does life mean to me मेरे लिए जो body है ना और जो mind है mind मतलब समझते हो कि जो programming है जिसके through यो body काम कर रही है एक software है एक hardware है clear है ना? जो हमारे thoughts है वो software के जैसे है body हाडवेर के जैसी है जैसा software काम कर रहा होता है वैसी body act कर रही होती है software निकाल दो body में से तो body कैसे act करेगी clear हो रहा है न? तो यह क्या एक software है एक hardware है तो मेरे लिए life क्या है? मैं दोनों से untouched हूँ ना तो मैं hardware हूँ ना मैं software हूँ मैं इन दोनों को create करने वाला हूँ बन्या ना खेल पहचानना की जरुवत ही नहीं आप हो आप इस bottle से अलग हो इसमें पहचानने की क्या जरुवत है आप bottle को देख रहे हैं ब bottle आपको नहीं देख रहे है क्या ये fact है ये ये को illusion है fact है भई आप अपनी इस body को देख सकते हो लेकिन ये body आपको नहीं देख सकती ये fact है ये illusion है fact है तो fact के बारे में क्या सोचना है clear हो गया तो मैं जानने वाला हूँ इस पूरे के पूरे खेल को अब इससे क्या होगा then you will become an artist एक कमाल के खिलाडी बन जाओगे आप life के life आपके लिए खेल जैसी होगी मतलब एक कमाल का खेल अब खेल क्या है कि किस तरह से इस hardware को मतलब कि इस body को और इस software को मतलब कि mind को program किया जाए इस body को design किया जाए और इसके आस पास में जो relationships है जो business है तो perfect अभी हो नहीं सकता लेकिन नहीं भी हो तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि ये खेल है समझ पा रहे हो तो धीरे धीरे अगर और कुछ नहीं तो यार मेरी इतनी सी बात को समझो ज़्यादा deep में मज जाओ इतनी सी बात को समझो कि जिन्दगी ये खेल है अगर ऐसा आप माल लेते हो तो आपका गया क्या ये बताओ कुछे आपको सब कुछ मिल गया लेकिन आपका गया कुछ भी नहीं लोगी अब इस खेल को आप अच्छे से खेल सकते हो फिर 24 घंटे आप यही दिमाग लगाओगे कि अब कहां पर इस खेल में क्या कमी रह गई है जैसे वीडियो गेम खेलते हैं सब खेलते हैं उसमें क्या पहले दिन में जब आप खेल रहे होते हो आप expert हो जाते हो पहले दिन में क्या जीरो से शुरू करते हो फिर गिरते हो फिर जीरो से शुरू करते हो फिर उसको बेटर करते हो बेटर करते हो बेटर करते हो धीर धीर आप क्या होता है आपका लेवल बेटर होने लग जाता है आप पांचवे पे जाते हो दसवे पे जाते हो अब जिन्दगी के खेल पर वीडियो गेमे क्या फर्ख है? वीडियो गेमें एक एंड आ जाता है एक एंड आ जाता है कि यह पचासवा लेवल है इसके आगे और कुछ नहीं है जिन्दगी के खेल में कोई एंड ही नहीं है there is no end and that is a beauty of life that perfection is just a word which does not exist in reality that is a beauty of life नहीं तो मैं करता क्या? समझ रहे हो? नहीं तो आप करोगे क्या? अगर perfect हो गए तो आप खेल में मज़ा ही नहीं रहे गया जब तक जिन्दा हो जब तक सांसे चल रही हैं जब तक हम है इस दुनिया में तो उस खेल को हम better करते चली आ रहे हैं और better बहार नहीं अपने अंदर और अगर अंदर की खेल को आपने perfect कर लिया तो आपको ये भी पता होगा मेरे को किस आदमी से कैसे बात करनी है कैसे नहीं करनी है मतलब अब आप aware हो गए उस खेल में अभी आप aware नहीं हो अभी आप बस अपने बारे में सोच रहे हो आप सामने वाले के बारे में नहीं सोच रहे हो आपको ये तक पता होगा कि इस खेल में अगर मैंने ये उल्टा बोला अपनी वाइफ को तो वहाँ से एक reaction आएगा जिसकी वएसे हमारी 4 दिन तक लड़ाई चलेगी क्यों बोलना है मत बोलो क्यों ऐसी बाते बोलनी है जिसकी वएसे कलेश होने वाला है या उन्होंने कुछ बोल दिया तो चुप चाब मून नीचे करके वहाँ से निकल जाओ किता मसा आएगा खिलने में मतलब जब तक आपकी सांसे चल रही होंगी बिमार हो गए है अभी क्या होगा बिमार होगए तो रोने लग जाओ या थोड़ी से negativity आ गई थोड़ी से stress आ गया है तो क्या होगा दुखी हो जाओगे तो क्या होगा है खेल है खेल का पाठ है बिमार होगा उस बिमारी को देखो समझपा रहे हो क्या मुश्किल है करदा बहुत असान है अगर मेरी बात आपको समझ आ रही है अपनी उस बिमारी को detach हो करके देखो कि मेरे हाथ में एक remote है याने की mind और यह body है, जो screen के ओपर दिख रही है, और यह body बिमार हो गई, अब मैं क्या करूँ, अब इस remote में क्या ऐसा कोई button है, जिसलिए तो बिमारी ठीक हो, या वो बिमारी दुवारा ना हो, या अगर बिमारी पताए कि हो गई है, और इतने दिल लेगी है ठीक होने में, और इसकी के लिए नहीं रहने वाली है, दस दिन में गायब, समझ गए, तो देन, यू लाप patience ऑलसो, ठीक है, खेल चल रहा है, क्या फर्क पड़ता है, खेल में किसी से लडाई जगडा हो गया, क्या फर्क पड़ता है, रिलेशिंशिप्स बहुत अच्छी हो गई, क्या फर्क देखो, अपने आपको better बनाने के बारे में सोचो, यह हम नहीं सोचते है, बस हम यह सोचते हैं कि जो हमको चाहिए ना, वो फटा-फट से हमको मिल जाए, तो उस चक्कर में आप चिंदी बन जाते हो, बुरा लगेगा सुनने में पर चिंदी बन जाते हो, समझ ही पांतर ज जाती है, उस वज़े से हम ग्रो नहीं कर पाते हैं, उस वज़े से हम लाइफ में दुखी रहते हैं, हम नीचे धस्ते चले जाते हैं, क्योंकि फिर हमारी सारा जो सुब दुख है वो चीजों से related है, लोगों से related है, बाहर जो चीज़े हैं उस से related है, सारा control दुनिया के आ रहा है ना पकड़ में, चीज़े आ गई चली गई, क्या फर्क पड़ता है, खेल है, आज ये body है, इस body के आसपास में और bodies है, कल एक body उसमें से कम हो गई, क्या फर्क पड़ता है, खेल है, ये दीरे दीरे समझना है आपको, इसको, ये body कम हो गई, चाहे दूसरी body है, क् अगेल है, एक बिमार हो गई, फिर ठीक हो गई, समाज़ रहा किताब, मतलब मुझदार है, it's funny actually, अगर आप इसको light-hearted हो करके देख पाऊ तो, आपके लिए action में दूसरों के life तो funny ही है, बस अपनी life ही serious है, आप परोशी के साथ कुछ भी हो जाए, कोई पर नहीं परता, वो स अगले हरकत है कर, be mature, be wise, समझो कि किसमें आपकी powers बढ़ेंगी और किसमें घटेंगी, बिजनस में loss लग गया, माल लो, बहुत बड़ा loss लग गया, अब लग रहा है कि बेटा कल सड़क पर आने वाला, क्या होगे, खेल है, अब देखते हैं, अगली चाल क्या होगी, मुझे खुद भी नहीं पता कि अगली चाल क्या होगी, मुझे अरे मज़ा आ गया, खेल है, समय रहे हो, यही तो खेल का मज़ा है, मुझे नहीं पता अगले कदम पर क्या होने वाला, यही तो एडवेंचर है, देखो एक वीडियो गेम है, जिसमें जो लेवल्स आप क्रॉस कर चुके हो, उसी को बार-बार क्रॉस करने में मज़ा आता है, या अगले लेवल पर जान इट, स्लीप, रिपीट, रिपीट कर रहे है, क्या मज़ा है, सेम लेवल पर, इसलिए फ्रस्ट्रेटेट हैं सारे के सारे, उनके पर जा करके बैटो के खुद थक होए हैं, आपको भी ठखा देंगे, लाइफ नहीं नजर आईगी, बॉटल जैसे है, समझ यह ना, बॉटल में आपको अटिम मिलेंगे, पच्चों के साथ खेलेंगे तो, खुल के खेलेंगे, काम करेंगे तो, खुल के करेंगे, इस करेंगे तो, खुल के करेंगे, इस करेंगे तो, खुल के करेंगे, तक खमाल के आशिक होंगे, समझ गे, कुछ भी मुश्किल नहीं है, कुछ भी क कर सकते हैं ऐसी चीज़े जो आदमी सोच में नहीं सकता वो